जय रघुनंदन जय सिया राम। जय रघुनंदन जय सिया राम।
हे दुख भंजन तुम्हें प्रणाम।
हे दुख भंजन तुम्हें प्रणाम। जय रघुनंदन जय सिया राम। जय रघुनंदन जय सिया राम।
हाय एवरीवन, नमस्कार, सलाम, राम राम आप सभी को। Welcome back to the Indians family new के ब्लॉग। आशा करती हूँ आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और छोटों को प्यार और बड़ों से प्यार की और आशीर्वाद की उम्मीद करती हूँ। और इसी के साथ इस ब्लॉग का स्टार्ट करती हूँ। तो आज है मंडे, ये मंडे मॉर्निंग है। रात को मेरा नाइट ऑफ़ था तो मैं तो घर पे ही थी, लेकिन सोचा कि आज अच्छे से सो जाऊँगी। एक नाइट मिलता है, दो नाइट तो बस उसमें नींद पूरी करने की ही रहती है, दिन में भी नहीं, इसीलिए सोती हूँ कि रात में फिर नींद नहीं आएगी। लेकिन फिर अचानक से हम लोग गए थे शाम को मीनू के यहाँ। मेरी फ्रेंड है यहीं टाउन में ही, हमारे इंडियन फैमिली है वो लोग भी, तो उन्होंने डिनर पे इनवाइट किया था। तो हम लोग फिर डिनर पे गए थे, तो ऐसे ही हल्का फुल्का उन्होंने वो बनाया था, पाव भाजी बनाया था। तो सब हम लोगों ने वहीं पर डिनर कर लिया था। तो रात में मुझे कुछ ऐसा डिनर भी नहीं बनाना पड़ा था। तो फिर जब वहाँ से आए, बच्चे दूध पी के और सो गए। रामकृष्ण ने दूध पिया था, प्रियंका शिवांश तो वो भी नहीं पिए थे। लेकिन मुझे अचानक से रात को ये फील हुआ कि शिवांश शिवरिंग कर रहा है, उसको बुखार जैसा। और फिर उसी दिन से उसे लगातार बुखार चल ही रहा है और दवाइयाँ दे रही हूँ। रात में उसको पफ वगैरह भी दिया, उसको भी दिया। फिर कृष्ण मेरे पास ही सोया था तो कृष्ण को भी दिया। तो पूरी रात तो मेरी ऐसे ही निकल गई। फिर सुबह में ये हुआ कि अब स्कूल नहीं जाना है, तो ये करते कराते फिर मुझे पौने सात बजे मैं नीचे आई हूँ। और उसके बाद फिर यहाँ भजन लगाया, पानी वगैरह अपना गर्म किया, चिया सीड भिगोया है। फिर आज क्योंकि प्रियंका ही स्कूल जाएगी, रामकृष्ण मंडे को जाते नहीं हैं, वो ट्यूसडे और वेडनेसडे को जाते हैं फ़िलहाल अभी तो। तो आज केवल प्रियंका के लिए ही लंच बना रही हूँ। तो उसको इस तरीके से ग्रिल चीज़ वाला सैंडविच बहुत पसंद है, तो मैंने आज उसके लिए ग्रिल चीज़ सैंडविच बना दिया और वही वो लेकर जाएगी। तो यहाँ गार्लिक सॉस है, नीचे मैंने गार्लिक सॉस का एक लेयर दिया है और बस ऊपर नीचे से बटर लगा दिया है, चीज़ बीच में रख के और इसको ग्रिल कर दूँगी और उसे बहुत अच्छा लगता है इस तरीके से, बहुत मन से खाती है। उसका चीज़ तो पता नहीं कितना फेवरेट है। <laughs> मैं कभी कभी उसे डराती भी हूँ कि अगर इतना चीज़ खाओगी तो मोटी हो जाओगी, but she love food always. उसको जो है उसको खाने से बहुत प्यार है और बस यही देखकर बहुत टचवुड अच्छा लगता है कि बच्चों को खाने से प्यार हो। सब कुछ मेरी बिटिया खा लेती है। पहले वो बहुत फंसी थी, नहीं खाती थी, लेकिन अचानक से उसको मैंने कुछ ऐसा <laughs> गुरु मंत्र दिया एक दिन जब वो नर्सरी में ही यहीं पर थी छोटे क्लास में, फिर धीरे धीरे वो जब रिसेप्शन में <laughs> गई तो कुछ मुझे ऐसा डाउट हुआ कि खाना फेंक देती है, खाती नहीं पूरा। तो बस एक बार उसको मैंने कहा अगर तुम आ, मुझे स्कूल से तुम्हारे फ़ोन आया था बेटा कि आप खाना नहीं खाते हो और टीचर ने मुझे बताया था। बोले नहीं मम्मा मैं तो खा लेती हूँ। मैंने कहा अच्छा अगर कल टीचर ने मुझे फ़ोन किया तो मैं स्कूल लेने नहीं आऊँगी और वहीं बैठी रहना। वो दिन गया, आज ये दिन <laughs> आया। प्रियंका आज जो है ईयर नाइन में चली गई है, बट वो उसको खाने से प्यार हो गया तो अच्छा लगता है। शिवांश अभी फंसी है खाने में, लेकिन मैं जो कुछ भी बनाकर स्कूल के लिए देती हूँ शिवांश खा लेता है। कभी भी वो छोड़कर नहीं आता, थोड़ा बहुत इधर उधर करके निकाल देता है, मम्मी ये हार्ड था, मम्मी ये टाइम नहीं था, ऐसे करके। तो खैर वो तो है, लेकिन बच्चे मेरे <laughs> दोनों खा लेते हैं जो कुछ भी मैं देती हूँ। मैं उसी हिसाब से खाना भी उनको देती हूँ पैक लंच कि ताकि वो खा लें, बचा कर ना लाएं और मेन चीज़ है कि भूखे ना रहें। तो यहाँ मैंने सैंडविच बना दिया है, उसको बटर पेपर में नीचे लपेट दिया, ऊपर से ये वाला मैंने ये जो सिल्वर फॉयल होता है उसमें लपेट दिया है कि खाना ठंडा ना हो, सैंडविच ठंडी ना हो जाए उसके टाइम में। एक मैंने यहाँ पे ब्राउनीज़ रख दिया है। ये ब्राउनीज़ और कुकीज़ मैं जॉब से ले आती हूँ। एक्चुअली मुझे फोर पॉइंट मिलता है ब्रेक का, लेकिन मैं उसे खाती तो हूँ नहीं रात में वहाँ पे कुछ, मैं रात में वहाँ पर कुछ नहीं खाती। हाँ फ्रूट वगैरह ले जाती हूँ, अगर ब्रेक होता है तो फ्रूट खा लेती हूँ, लेकिन जो मेरा पॉइंट फिर बचता है उसका मैं कुछ और वेजिटेरियन ऑप्शन में सुबह सुबह तो मिलता नहीं है, तो मैं ये कुकीज़ है, ब्राउनीज़ है, हैश ब्राउन है, इस तरीके से कुछ ना कुछ ले आती हूँ। इस पॉइंट पर यहाँ पर राम भी नीचे आ चुके हैं, तो राम मुझसे एप्पल काटते हुए देखे तो एप्पल मांग रहे हैं, तो उनको एप्पल पकड़ा दिया और इसमें आ भी नहीं रहा था पूरा। कुकम्बर रख दिया है साथ में, कुकम्बर स्टिक, एक जो है करली क्रिस्प दे दिया है और बस वो अपना जब नीचे आएगी रेडी होके, उठ चुकी है, वो भी रेडी हो रही है, ब्रेकफास्ट करके वो जा चुकी है। बस।
खा लो।
Huh?
खा लो, फिर इसके बाद दवाई देते हैं। दवाई रात को भी दिया था, उठे थे जब।
Oh yeah. Forgot.
याद नहीं है? अभी का शाम तक तो तुम सही थे, फिर क्या बीच में हो गया? ओके। खाली पेट दवाई भी नहीं खाते ना। फिर तुम, तुम्हारे स्कूल फ़ोन करना है ना?
तो प्रियंका स्कूल जा चुकी है। प्रियंका और लिलियाना दोनों बेस्ट फ्रेंड हैं, तो वो दोनों अपना आपस में बात कर लेते हैं, कब उनको वॉक करना है, कब मम्मा पापा उनको छोड़ने जाएंगे। तो लिली यहाँ तक आ जाती है और ये दोनों वॉक करके चले जाते हैं जब इनको सुबह में जाना होता है तो। तो आज सिर्फ प्रियंका को ही जाना था, तो इसलिए मैं फिर बाहर नहीं निकली, मैं नहीं लेकर गई। और पापा इनके सुबह ही चले गए हैं, लेकिन हम हम कलेक्शन करने जाते हैं बच्चों का, क्योंकि विंटर टाइम में डार्क जल्दी हो जाता है और हम अलाउ नहीं करते हैं अकेले आने के लिए। तो पापा उधर से जब, क्योंकि इनका अर्ली मॉर्निंग था तो ये तो पहले ही जा चुके हैं, ये आज जल्दी आएंगे, जैसे आ जाएंगे साढ़े तीन बजे तक घर पे ये, तो फिर ये उधर से लेते हुए प्रियंका को आएंगे। आज प्रियंका नॉर्मल टाइम में ही फिनिश करती है, बट ट्यूसडे से लेकर थर्सडे तक वो लेट फिनिश करती है, यानी फोर ओ क्लॉक के बाद फिनिश करती है। तो क्योंकि उसके एक्स्ट्रा क्लासेस होते हैं, इस वजह से वो फिर क्लब वगैरह उसका होता है बाद में, तो फिर उसको उस टाइम से लिए लिया जाता है। उसके बाद फिर मैंने किचन सब जो सुबह के बर्तन वगैरह थे वो सब हटाए और क्लीन करा। उसके बाद फिर मैं शावर ली हूँ फट से जाके, क्योंकि मुझे आज थोड़ा सा टाउन में भी जाना है, बहुत ज़रूरी काम है। तो ये सब करके और रामकृष्ण को भी ब्रेकफास्ट वगैरह देकर मैं अभी अपना चाय भी नहीं पी हूँ। पूजा किया, पूजा करके अब चाय बनाऊंगी। फिर मैंने कहा चलो पहले पूजा के बाद पहला काम ये था कि झाड़ू लगा लेती हूँ। तो ऐसे ही है मेरा कोई, मैं कोई ऐसे टाइम में अपने आप को बांध के नहीं रखी हूँ कि मुझे यही टाइम पर करना है और यही टाइम पर मुझे करना पड़ेगा। जब मुझे टाइम मिलता है तब मैं अपने काम निपटा लेती हूँ। मैं नाइट वर्किंग हूँ तो आ, मेरा टाइम ऐसे कोई फिक्स नहीं होता है। और आप लोग बहुत ही वरिड करते हो और मेरे लिए सोचते <laughs> बहुत हो, कहते हो कि मैं आराम क्या करूँ और मैं सोती कब हूँ। तो इस पर मैंने कई बार आपके साथ वीडियो शेयर किया है। और सोने का भी ऐसा कुछ फिक्स नहीं होता है। अब जैसे ट्यूसडे वेडनेसडे रामकृष्ण स्कूल चले जाते हैं तो फिर मुझे टाइम मिल जाता है, मैं सो जाती हूँ। दो तीन घंटा सुबह आने के बाद अपना जो भी चाय पानी, मुझे वैसे तो हस्बैंड रहते नहीं कि उनको मुझे चाय बनाकर ये देना है या कॉफ़ी बनाकर देना है तो फिर मैं, मुझे चाय पीने की कोई आदत ऐसा है नहीं। और चाय पीने के बाद फिर मुझे नींद भी नहीं आती। जब मुझे सोना होता है तो मैं अपना चाय वाय नहीं पीती हूँ, बस वही चिया सीड लेकर और पानी पीकर सो जाती हूँ। फिर उठती हूँ, अगर हस्बैंड को लेट शिफ्ट जाना है तो ग्यारह बजे उठ जाती हूँ। ग्यारह बजे उठ के नहा धो के अपना जो भी हमारा काम होता है वो करके सुबह का, उसके बाद फिर लंच बनाती हूँ, उनको पैक करके देती हूँ, वो अपना लंच करके भी जाते हैं। तो ये मेरा उस मतलब उनके लेट शिफ्ट का रूटीन होता है। और उनके मॉर्निंग शिफ्ट का ये रूटीन होता है कि बच्चों को छोड़ के आई और अगर रामकृष्ण घर पे हैं तो उन्हीं के साथ बस सोफे पे थोड़ा सा कमर सीधी कर लिया और दिन में तो फिर स्किप हो जाता है। यदि रामकृष्ण स्कूल चले गए हैं तब मुझे टाइम मिल जाता है, फिर अच्छे से मैं दो तीन चार घंटे जितना भी मुझे आराम से सोते बनता है सोती हूँ, अगर कोई फ़ोन वगैरह नहीं आया तो। और जब फैमिली और बच्चे बाहर होते हैं, हस्बैंड बाहर होते हैं, तो मैं फ़ोन भी साइलेंट पे नहीं लगा सकती कि कहीं से किसी का अगर इमरजेंसी कॉल आ जाए, बच्चों का के लिए स्कूल से कोई कॉल ना आ जाए, हस्बैंड का कहीं जॉब से कॉल ना आ जाए, पापा का कहीं कॉल ना आ जाए इंडिया से, तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं, तो कभी-कभी नींद उसमें भी टूट जाती है। और तो देखिए यहाँ मैं अपना आज मिक्स मैंने दाल बनाई है। अब मैं बता देती हूँ क्योंकि बताने चलूँ, जब बातें करती हूँ तो वीडियो निकल जाता है। तो सारा काम निपटाया सुबह का। यहाँ मैंने मिक्स दाल भिगो दिया था सुबह में, इसमें तीन चार तरह की दाल है, चना है, थोड़ा सा मैंने राजमा भी डाल दिया था। तो ये सब भींगा हुआ था तो इसको मैंने उबलने के लिए डाल दिया है। और उसके बाद मैंने अपना चाय चढ़ाया तो शिवांश बोले कि मम्मा मुझे भी चाय पीना है, तो उनके लिए भी चाय बनाया। और उनका चाय ऐसे ही होता है कि थोड़ा सा उनको चाय और आधा दूध मिला के तब वो चाय पीते हैं। इंडिया लास्ट टाइम जब शिवांश गया था तो उसको चाय पीने की आदत पड़ गई थी। मेरे पापा के घर के नीचे दुकान है चाय की, तो वहाँ पर वो अच्छी चाय उसको मिल जाती थी, तो आज तक उसको वो चाय याद है। तो वो कहता है हमेशा कि गोलू भैया जैसे चाय बनाते थे वैसे जो है चाय नहीं है ये, तो वो गोलू भैया वाली चाय ढूंढता है। तो अभी क्या करूँ, मम्मा वाली चाय तो ऐसे ही होती है भाई, मैं भी तो ऐसे ही बनाने की कोशिश करती हूँ। तो अब देखिए यहाँ चाय बन गई और ये उसको दूध मिलाया और ले जाकर उसको दे दूँगी, वो पी लेगा। उसे दिया था मैंने पराठा और जैम के साथ पराठा वो खाने के लिए। और देखिए ये दोनों भी यहीं मंडराने लग गए, आ, आ रहे थे।
तो घूम रहे, घूम फिर रहे हैं, इनको दिया है बुक पढ़ने के लिए, कुछ ड्राइंग वगैरह करने के लिए। फिर मैंने मेरा चाय रखा डाइनिंग रूम में, क्योंकि मेरी आदत ठंडी होने के बाद चाय पीने की है। तो उससे मैं यहाँ लेकर नहीं आई कि कहीं ये गिरा पड़ा ना दें। तो कुछ इनका मामला अटक रहा था, <laughs> कुछ झगड़ा करने लग गए दोनों। तब फिर वो रबड़ को लेकर, क्योंकि ये वाला जो राइटिंग पैड है ना, इसको आप ऐसे इरेज भी कर सकते हैं और लिख भी लिए और मिटा भी सकते हैं। तो वो कहीं इधर उधर रख दिए हैं खेल खेल में ही अपना। तो आज मैं आपको ये बताऊँ कि पिछले अक्टूबर से मतलब इनके बर्थडे के बाद से मैंने प्रण ले लिया कि मैं इनको अब टैबलेट नहीं दूँगी और मैंने टैबलेट हटा दिया। एक आध दो हफ़्ते तो ये खूब मांगे हैं, लेकिन अब इनको पता चल गया कि टैबलेट ब्रोकन हो गया है। जब भी ये मांगते थे तो मैं यही कहती थी, सभी यही सबको कह रखा था कि टैबलेट जब भी मांगे बस बोलो ब्रोकन हो गया, टैबलेट ब्रोकन हो गया, अब नहीं है टैबलेट, सो टैबलेट डाई हो गया। तो यही बोल के इनको मैंने समझाया है और अब इनको मैं टैबलेट नहीं देती। मैंने इनकी क्रेजनेस को देखना शुरू किया जब कि टैबलेट तो जैसे मैंने दे दिया था, हम लोग मंगाकर इनको जब कृष्ण का हाथ टूटा था तो वो दो तीन महीने तक राम के साथ खेल नहीं पाता था और राम जो है अकेला फील करता था, तो उसको दिया था कि वो बिज़ी रहेगा इसमें थोड़ी देर। तो इसलिए मुझे दोनों को लाकर फिर देना पड़ा कि कृष्ण भी अपने एक हाथ से तो खेलता ही था बेचारा। फिर मैं जब इंडिया गई तो वहाँ हेल्प मिला। मैं इंडिया एक मतलब एक ही हफ़्ते के लिए, दस दिन के लिए गई थी, लेकिन हस्बैंड को यहाँ पर जब वो अकेले होते थे और प्रियंका भी नहीं, शिवांश भी नहीं, तो बड़ी प्रॉब्लम होती थी। तो इस वजह से वो दे दिए, अपना खेल रहे हैं दोनों, वो बिज़ी रहते थे और ये अपना दोनों खेलते <laughs> खेल रहे हैं, तो उनको ज़्यादा जो है उलझन नहीं रहता था, प्रॉब्लम नहीं होती थी, तो टेंशन फ्री रहते थे। तो तब से इनको आदत पड़ गई कंटिन्यूअसली। अब ये उसके पीछे न खाते थे न पीते थे, इतना ये मतलब उसमें डूबे रहते थे। तो कहीं ना कहीं लगा कि गलती हमारी ही थी, बच्चों की गलती नहीं है। बच्चों को आप जैसे ढालोगे बच्चे तो वैसे ही ढल जाएँगे। बस मैंने कहा ना भाई, अब तो मैं इनको नहीं देने वाली हूँ। मैंने तब से रखा हूँ, पिछले दो महीनों से ये बेचारे बिना टैबलेट के हैं, बस टीवी में टाइम टाइम टू टाइम इनका कार्टून वगैरह लगा दिया जाता है। तो अब ये थोड़ा सा फिज़िकल एक्टिविटी भी करते हैं और थोड़ी सी पढ़ाई भी कर लेते हैं। और बस <laughs> क्या करें, अपने से ही सीख मिलती है। तो फिर उसके बाद इनको पढ़ाने के बाद मैंने थोड़ा सा ये धनिया पीसना था, धनिया पीस के रखा ठंडा होने के लिए। फिर मैं, मैंने आपसे कहा था ना कि मुझे जाना था थोड़ा टाउन में तो मेरा ड्राइविंग लाइसेंस का एक फॉर्म आया हुआ था जिसमें कुछ मेडिकल रिपोर्ट्स उनको और देने थे फिल करके, कोई क्वेश्चनरी थी तो वो सब मैंने फिल कर दिया था। तो ये सब ले जाके मुझे पोस्ट करना था तो मैं जा रही हूँ पोस्ट ऑफिस और आपको फ्लोर दिखा रही हूँ। ये जो फॉल सीजन है ना, ये फॉल सीजन में पेड़ के सारे पत्ते गिर के फ्लोर पे आ जाते हैं और गार्डन में आ जाते हैं। झाड़ू लगा लगा के दिमाग परेशान हो जाता है और पेड़ सारे सारे जितने भी आपको पेड़ देखेंगे सब उजड़े चमन होंगे, बिल्कुल पत्ते झड़ जाएंगे और फिर नई नई पत्तियां जब फिर बाहर आएगा तो फिर आना शुरू हो जाएगा। और वहाँ मैं दिखा रही हूँ कि ये एक बड़ा सा स्तंभ है, <laughs> उसी के नीचे ये मेमोरेबल स्तंभ है। तो ये ग्यारह नवंबर था मंडे को, तो उस दिन जो है यहाँ पे रिमेम्बरेंस डे मनाया जाता है, टू मिनट साइलेंस भी होता है। तो सारे वो रेड पपीज फ्लावर्स वगैरह लगे थे। उसके बाद पोस्ट ऑफिस गई, वहाँ का कुछ मैंने शूट नहीं किया। वहाँ से निकली फिर सीधे ही मैं आई पाउंड स्ट्रेचर, क्योंकि शिवांश के लिए उसकी ड्राइंग बुक ख़त्म हो गई थी। फिर आई तो मुझे कप का इतना क्रेज़ है कि मैंने सोचा ये नए स्टाइल में कप आया था, क्योंकि आजकल क्रिसमस की बहार आने वाली है तो क्रिसमस के सारे न्यू स्टॉक्स आए हुए हैं। और ये मैं कप दिखा रही थी, ऐसा ही फ्लावर वाला कप मैंने दो लिया है पहले से और दो यहाँ दो ही और दिख रहा है। मन तो किया चलो ले लेती हूँ, फिर नहीं लिया। मैंने कहा नहीं, जिस चीज़ के लिए आए हैं उसी को डेडिकेशन के साथ लेते हैं और घर चलते हैं। और ये बड़ा प्यारा सा कप था, ऐसे ही शायद I think scotch वगैरह जूस वगैरह पीने वाला था। ये मशरूम की आकार का था, बहुत सुंदर लग रहा था, लेकिन ये प्लास्टिक में था, मैंने नहीं लिया, इसको दिखा रही थी जस्ट आपको। और ये ऐसे ही ज़्यादा महंगे नहीं होते हैं यहाँ पे पाउंड स्ट्रेचर में, बट एक पाउंड के भी होते हैं और पाउंड एक पाउंड से ऊपर के भी सामान होते हैं, but under to ten pound के अंदर ही होते हैं सब चीज़ें जहाँ यहाँ। और कुछ कपड़ों में ज़्यादा से ज़्यादा <laughs> बारह पंद्रह पाउंड के अंदर ही होते हैं। तो ये कुछ ग्लास के कप थे, मैं इसको देख रही थी ये प्लास्टिक है कि ग्लास है। बच्चों के दूध पीने लायक अच्छे कप आए हुए हैं यहाँ पे। और ये सारे लाइट्स लगे हुए थे और ये एक लाइट्स मुझे ऐसे दिखा, ये जैसे ऊलन के अंदर था, तो मैंने सोचा चलो एक ले लेती हूँ, फिर कहा नहीं। मनाना अपने आप को बड़ा मतलब डिफ़िकल्ट पड़ता है। अगर किसी शॉप में जाओ तो मनाना कि ये शॉपिंग नहीं करनी है, बट मन नहीं मानता, कुछ ना कुछ <laughs> लेने का मन तो करता ही है। बट किसी तरीके से मैंने मना के अपने मन को मैंने कहा नहीं नहीं लेना है तो नहीं लेना है, क्रिसमस की शॉपिंग एक ही बार करेंगे। उसमें फिर फुटकर फुटकर पैसा खर्चा होता जाता है, पता भी नहीं चलता कि हमने क्या ले लिया, क्या नहीं ले लिया। तो क्रिसमस के लिए जब एक ही बार हस्बैंड और फैमिली निकलेंगे तब शॉपिंग कर लेंगे। उसमें पता तो रहेगा ना कि हमें क्या ज़रूरत है और हमने क्या लिया है। और बस ऐसे ही हमने थोड़ा सा विंडो शॉपिंग किया, आपको दिखाया कि क्रिसमस का सारा शॉप लग चुका है। और बस क्रिसमस ऑन the door ना हो सो हम आ गए फिर घर पे। और उसके बाद फिर मैंने यहाँ पे खाना बनाना शुरू किया। खाने में आज पत्ता गोभी था तो ये कैबेज की सब्ज़ी बनाऊंगी मटर डाल के, और दाल, वो तो दाल मैं उबाल कर ही गई थी। और शिवांश का बस उसी पराठे के साथ काम चल गया क्योंकि खा पी भी नहीं रहा है वो। तो पाल, यहाँ पत्ता गोभी को जो कैबेज था हमारा उसको अच्छे से कट कर लिया है और धुल लिया है। पत्ता गोभी हो या पालक हो या सोया मेथी सोया मेथी को तो बाद में नहीं, पहले ही धुलना चाहिए, लेकिन पालक को कभी भी काट के नहीं धुलना चाहिए। पालक को भी पहले ही धुलना चाहिए अच्छे से वॉश करके, क्योंकि जो पालक के जो सारे विटामिन्स और आयरन तत्व होते हैं वो निकल जाते हैं। ऐसा बताते थे, बताते हैं, पापा भी बताते थे, दादी भी बताती थी हमारे घर में। तो वो लोग कभी पालक वगैरह धुले धुले हैं तो काट के नहीं धुले हैं, पहले ही वॉश किए हैं फिर कट किए हैं। तो जो उसका जो जूस निकलता है, जो उसके सारे गुण होते हैं वो हमारे सब्ज़ी में जाते हैं, फिर वो पानी के अंदर बह नहीं जाते, ऐसा उनका कहना था। तो बस यहाँ पर वही बेसिक सा मैंने तड़का दिया है सरसों के तेल के साथ, और ये मसाला मैंने मिक्सर में ही पीस लिया था क्योंकि धनिया मैंने ग्राइंड किया था ना, तो उसका वाला जार था, उसी में मैंने हल्दी और गरम मसाला डाल के इसको थोड़ा सा ब्लेंड कर लिया और टमाटर डाल के, नमक डाल के मसाले को अच्छे से भून के और बस यहाँ सब्जी डाल दिया है। बहुत सिंपल सी ये सब्जी होती है और ये सैंडविच वगैरह में भी खाने में अच्छा लगता है। नेक्स्ट डे मैंने इसको प्रियंका के लिए सैंडविच भी बनाया है, मैंने नेक्स्ट डे इसको सैंडविच में भी यूज़ किया है इस सब्जी को। तो वो वीडियो भी मैंने रिकॉर्ड किया है क्योंकि <laughs> ये वीडियो थोड़ा लेट में जा रही है।
इधर से तो सही है ना। ये वाला पराठा देखो, वो वाला मत देखो, इधर वाला मत देखो, ये वाला कल कवर कर दो, ये वाला दिखाओ।
क्यों? वो वाला। अच्छा अच्छा। ना, दोनों तरफ़ का हम तो दिखाएँगे।
हाँ बताओ कहाँ जला है?
हाँ।
खाने का मन था रोटी,
बन गया पराठा।
बन गया पराठा।
पराठा अच्छा था। ये ला करके दो पैकेट बीस बीस चालीस कभी भी।
रोटी भी पैकेट वाला आता है।
रोटी से अच्छा तो पराठा ही है ना, इसमें घी लगाने की ज़रूरत ही नहीं है।
दीपिका बता रही थी रोटी आता है, रोटी ले लो।
जल्दी टर्न हो गया क्या?
तुरंत तुरंत क्यों उसको उसको स्लो करो आज।
जलने लगा था तो?
ये फुल पे है, या तो फिर उधर वाले चढ़ाओ। तेज आँच का है।
नहीं, इसी पे तो बनाते थे।
तो यहाँ मेरे हस्बैंड अपने शुभ हाथों से शुभ कर कमलों के द्वारा पराठा बनाना शुरू कर दिए। मैंने रोटी का प्लान बना रखा था, मैंने आटा भी बना के रखा था। तो जोन्हरी का आटा और जो गेहूँ का आटा होता है वो दोनों एक साथ करके हाफ हाफ करके मैंने आटा बना के रखा हुआ है रोटी के लिए। लेकिन इन्होंने बोला कि मैं बनाता हूँ, रहने दो। तो और मैं बनाने का मतलब है कि पराठा ये रखा हुआ तो जो था वो फ्रोज़न में करके, ये फ्रोज़न पराठा आता है हम इमरजेंसी के लिए। अब अभी मैं जब से इंडिया गई हूँ तब से मैंने रखना शुरू किया है, क्योंकि जब मैं चली गई थी तो इससे बहुत हुई हेल्प बच्चों की और इनकी। तो ये यहाँ पर थे और जितने दिन मैं वहाँ थी <laughs> मैंने केवल सब्ज़ी बना के रख दिया था, कुछ पूरियाँ बना दिया था, एक दिन के लिए पूरियाँ बनाई थी और बाकी फ्रोज़न में जो पराठा था वो यही खाते थे ये लोग निकाल के बना के। तो काफ़ी हेल्प हुआ, तो फिर मैंने तब से रखना शुरू कर दिया। तो फिर कहते सुनते पराठा बन गया और बच्चे पहले ही खा चुके थे और मैं और हस्बैंड खा रहे हैं अब खाना। और बस हमारा एक ही टाइम लंच और डिनर होता है, अब चाहे ये लंच हो जाए चाहे ये डिनर हो जाए। जब हस्बैंड का मॉर्निंग होता है तब वो जब वो शाम को आते हैं तो मैं और वो एक साथ खा लेते हैं, और जब उनका इवनिंग होता है तब वो लंच करते हुए जब जाने जाने से पहले लंच करते हैं तो मैं उनके साथ ही खा लेती हूँ। बस यही इतना <laughs> हमारा खाना होता है, लेकिन फिर भी मोटे हम होते जा रहे हैं, उनके ऊपर तो कोई असर ही नहीं पड़ रहा है। ये मैं लाइट दिखा रही थी जो मैंने भगवान जी के पास से लाइट निकाला था, वो यहाँ काम कर गया। तो ये जब मैंने लगाया, चेक किया कि जल क्यों नहीं रहा है, तो ये जलने लग गया, तो मैंने इसको फिर किचन में यूज़ कर लिया। आप लोग बताना कैसा लग रहा है, आपने देखा होगा इसको जलते हुए भी। तो ये मैंने थोड़ा सा ऐड वीडियो यहाँ पे कर दिया, ये संडे को रिकॉर्ड किया था। उसके बाद ये वीडियो भी संडे की ही है। ये ई स्प्रिंग का कार्टेज होता है जो हमारा फ़िल्टर है पानी का, वो हमें चेंज करना था, आके रखा हुआ था। तो वीकेंड में ही हस्बैंड जब होते हैं तो वही ये सब काम करते हैं। तो ये ई स्प्रिंग का पूरा जो है मशीन है, इसके अंदर ये कार्टेज जाता है।
तो यहाँ से ही वो अपना निकाल रहे, निकाल के दोनों ये तार निकाल देते हैं और ये एक मॉनिटर जैसा लगा होता है, <laughs> जैसे ये होता नहीं है, रेड रेड जल रहा है, जैसे टाइमर बम की तरह होता है कुछ, उसी तरीके से ये बम को निकाला जाता है। उसके बाद इसमें से कार्टेज निकालते हैं, उसके बाद नया कार्टेज फिक्स करते हैं। ये साल में एक बार ये प्रोसेस करना होता है। और ये है इसका पानी का कार्बन, जितना कुछ भी कार्बन है ये सब ये कार्टेज के अंदर जाता है। और इसको लगाने के बाद हमें पानी काफ़ी शुद्ध और साफ पीने को मिल जाता है। अदरवाइज़ पानी यहाँ का बहुत हार्ड था तो ये मैं लगाती हूँ हमेशा। एक साल में एक बार चेंज किया जाता है। तो वही हस्बैंड चेंज कर रहे थे तो मैंने सोचा चलो वीडियो थोड़ा सा इसका भी शूट कर लेते हैं। और बस इसी के साथ इस ब्लॉग का करती हूँ यहीं पर एंड। आशा करती हूँ आपको ये ब्लॉग पसंद आया होगा। कुछ पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिए, दुआओं में याद रखिएगा। अगर मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके और आप वीडियो को एंजॉय कर सकें। तो चलिए फिर मिलते हैं फिर नए ब्लॉग में। बाय बाय, नमस्कार, राम राम।